thand mein_Garib_man_ki_Ameer_beti_ki_vidai।
मुझे आपके पास आए हुए पूरा एक हफ्ता हो गया है। आपने मुझे यहाँ मेरी शादी के लिए बुलाया था ना, तो अब मेरी शादी क्यों नहीं करवा रही हो?
हाँ तो मैंने तुम्हें यहाँ तुम्हारी शादी के लिए ही बुलाया है, तो मुझे थोड़ा समय तो दो, मैं तुम्हारे लिए लड़का ढूंढ रही हूँ।
आपने मुझे इतनी दूर से यहाँ बुला लिया है सिर्फ अपना मुंह दिखाने के लिए? अरे जब पैसे नहीं थे तो क्यों बुलाया मुझे यहाँ शादी के लिए?
बेटी तू जानती है ना तेरी माँ कितनी गरीब है, उसके बाद भी तू ऐसी बातें कर रही है। मैं अपनी गरीबी के हिसाब से तेरे लिए लड़का ढूंढूंगी।
बस यही दिन रह गए थे देखने के लिए कि आप अपने ही तरह एक गरीब परिवार में मेरी शादी कर दो। इससे अच्छा तो यही होगा कि जिस लड़के को मैं पसंद करती हूँ उस लड़के से मेरी शादी करवा दो।
लेकिन तुम्हारी शादी मैं अपनी मर्जी के लड़के से करना चाहती हूँ ताकि तुम खुश रहो।
मुझे शादी तो कार्तिक से ही करनी है, अब चाहे कुछ भी हो जाए।
लेकिन बेटी मेरे पास इतना पैसा नहीं है तेरे दहेज में देने के लिए।
वो तो मुझे पता ही था। अरे बचपन से अभी तक आपने मेरे लिए किया ही क्या है। जब मैं थोड़ी समझदार हुई तो घर की परेशानियों को देखने के लिए घर से बाहर शहर में काम करने निकल पड़ी और वहां जाकर मैंने अपना पूरा हुलिया ही बदल डाला। लेकिन आप लोगों को देखो, अभी तक इस गरीबी में नर्क में जी रही हो।
प्रियंका बहुत गुस्से में अपनी मां से इस तरह की बातें कर रही होती है।
बेटी अगर तुझे अपनी ही पसंद के लड़के से शादी करनी है तो मैं तेरी शादी जरूर करवाऊंगी।
दुर्गेश्वरी प्रियंका की बातों से बहुत ज्यादा परेशान हो चुकी थी और वो इसी के चलते चुप होकर अपने घर के आंगन में ठंड में पेड़ के नीचे बैठ जाती है और सोच में पड़ जाती है।
मैंने अपनी बेटियों के लिए कितना संघर्ष किया, कैसे कैसे अपने पति के साथ मिलकर उन्हें पाला और इतना बड़ा किया, और आज मेरी बड़ी बेटी मुझसे सवाल करती है कि मैंने उसके लिए क्या किया। एक माँ के फर्ज को निभाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया अपनी बेटी के लिए। <laughs> कहाँ छोड़कर चले गए आप मुझे? आपके बिना अब मैं अपनी दोनों बेटियों को कैसे पालूंगी?
दुर्गेश्वरी के पति की चिता जल रही होती है। वो उसका अंतिम संस्कार करके अपनी दोनों बेटियों के साथ वापस घर आ जाती है, जहां उनके घर में खाने का एक दाना तक नहीं था।
एक परेशानी खत्म होती है तो दूसरी खड़ी हो जाती है। अब घर में राशन भी नहीं है, क्या खिलाऊं अपनी दोनों बेटियों को?
दुर्गेश्वरी घर में खाली पड़े बर्तनों को देखकर सोचने लगती है। तभी उसकी बेटी प्रियंका उसके पास आती है और कहती है,
माँ, पिताजी हमें पैसे दिया करते थे और मैं और सेजल उन पैसों को जोड़ा करते थे। हमने वो सारे पैसे गुल्लक के अंदर जोड़े हैं, आप इन्हें फोड़ कर निकाल लो।
तुम दोनों बहुत प्यारी हो, हमेशा मेरे साथ ऐसे ही रहना।
दुर्गेश्वरी अपनी बेटियों की गुल्लक को फोड़ना नहीं चाहती थी, लेकिन मजबूरी के कारण वो खुद को रोक भी नहीं पाती। वो गुल्लक फोड़कर उसके अंदर से निकले हुए पैसों से खाना ले आती है।
ये लो मेरी बेटियों, तुम्हारी मेहनत के पैसों से आज तुम खुद का खाना खाओ।
इस तरह दुर्गेश्वरी उस दिन तो अपनी बेटियों के जोड़े हुए पैसों से खाना खा लेती है, लेकिन उस दिन के बाद से वो दिहाड़ी मजदूरी करने पहुंच जाती है।
साहब, मुझे काम दे दो, मेरी दो बेटियाँ हैं, मुझे उन्हें पालना है, बड़ा करना है, उनकी शादी करनी है।
अरे ये कोयले की फैक्ट्री है, यहाँ पर कोयला गाड़ियों में लोड किया जाता है। तुम इतना भारी काम कर लोगी?
अपनी बेटियों को पालने के लिए मैं कुछ भी करूँगी।
दुर्गेश्वरी सारा दिन ठंड में कोयले की फैक्ट्री में काम करती है। उसे बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, क्योंकि उसके पास एक ढंग का स्वेटर भी नहीं पहना होता है। वो कपड़े भी जगह जगह से फटे होते हैं। शाम को वो वापस घर लौटती है।
माँ आ गई। मुझे आपको बताना था कि स्कूल में मेरी टीचर ने नई किताबें मंगवाई हैं अगली कक्षा में जाने के लिए।
बिटिया, मेरे पास पैसे नहीं हैं। मैं जो कमाती हूँ वो घर के खर्चों में और तुम्हारा पेट भरने में ही खत्म हो जाते हैं।
प्रियंका घर की मजबूरियों को देखकर बहुत परेशान हो जाती है। उसे आगे पढ़ना था, जिसके चलते वो अपनी माँ को बिना बताए ही शहर काम करने के लिए पहुँच जाती है। वो छोटी उम्र से ही शहर में काम भी करती है और अपनी पढ़ाई भी पूरी करती है और धीरे धीरे वो अमीर हो जाती है।
शहर जाने के बाद भी मेरी बेटी ने मुझे नहीं देखा था, लेकिन मेरी बेटी है तो मुझे अपना फ़र्ज़ पूरा करना ही है उसकी शादी करके।
अगले दिन से दुर्गेश्वरी फिर से कोयला फैक्ट्री में जाती है और दिहाड़ी पर काम करना शुरू कर देती है। दिन रात वो ठंड में ठिठुरते हुए कोयले फैक्ट्री में काम करती है और इधर उसकी अमीर बेटी की फरमाइश पूरी ही नहीं होती।
बहुत ठंड हो रही है यहाँ पर, मुझे एक कंबल चाहिए माँ। आप एक कंबल लेकर आओ, मेरा ऐसे घर में गुजारा नहीं है।
एक हफ़्ते में मेरे पैसे मिल जाएँगे तो कंबल ले आऊँगी।
दुर्गेश्वरी को अब अपनी बेटी के लिए कंबल लाकर देना था और ऊपर से उसकी शादी के पैसे भी जोड़ने थे। वो बीमार पड़ जाती है लेकिन मेहनत करना नहीं छोड़ती।
बहन, लगता है तुम्हारी तबीयत खराब हो रही है, तुम्हें अपने घर चले जाना चाहिए। थोड़ी देर आराम करोगी तो अगले दिन काम सही से कर पाओगी।
नहीं बहन, मेरा आराम हराम है, मुझे अपनी बेटी की शादी करनी है और पैसे जोड़ने हैं।
वो किसी की नहीं सुनती और काम करती रहती है और वहीं दूसरी तरफ़ प्रियंका फ़ोन पर अपने बॉयफ्रेंड कार्तिक से बात करती रहती है, जिसे देखकर उसकी छोटी बहन निशा उससे कहती है।
दीदी, ये सब क्या है? जब से आप आई हो, माँ के ऊपर हुक्म पर हुक्म चला रही हो। अरे आपने अपनी तरफ़ से तो बता दिया कि आपने इतना स्ट्रगल किया, लेकिन माँ ने हमारे लिए कितना स्ट्रगल किया, आपने वो नहीं देखा? उन्होंने कितनी मुश्किलों से हमें बड़ा किया था। उन्होंने आपकी शादी के लिए कुछ पैसे जोड़कर दिन रात मेहनत करके उन्हें जोड़ा है, लेकिन अब आपको अपनी पसंद के लड़के से शादी भी करनी है, वो भी अपने तरीके से।
छोटी हो ना, छोटी रहो। और यहाँ मैं अपनी मर्ज़ी से नहीं आई हूँ। माँ ने ही मुझे फ़ोन कॉल करके बुलाया था, वरना मैं यहाँ कभी नहीं आती। और अब जब वो मेरी शादी कर रही हैं तो उन्हें मेरी ही पसंद के लड़के से मेरी शादी करवानी होगी।
प्रियंका अपनी छोटी बहन की एक नहीं सुनती और अपनी मस्ती में मगन रहती है, जिसके बाद वो फ़ोन पर अपने बॉयफ्रेंड कार्तिक से बात करती रहती है। वहीं दिन भर मेहनत करके बेचारी दुर्गेश्वरी थक थका कर घर पर लौटती है, जहाँ उसकी बेटी निशा उसको खाना परोसती है और दवाइयाँ देती है।
माँ, अपनी तबीयत का ख्याल रखो, ऐसा और कब तक चलता रहेगा? बेटी, मैं ध्यान रखूँगी, लेकिन अभी मुझे बहुत ठंड लग रही है, थोड़ी सी लकड़ी यहाँ जला लो।
निशा अपनी माँ के साथ थोड़ी सी लकड़ी लाकर जला देती है, जिसकी निवास से वो खाना खाकर सो जाती है। अगले दिन फिर से दुर्गेश्वरी काम पर पहुँच जाती है। इस तरह वो पैसे जोड़ जोड़ कर अपनी अमीर बेटी की शादी उसकी पसंद के लड़के कार्तिक से करवा देती है।
मेरी बेटी बहुत मेहनती है। कार्तिक, तुम मेरी बेटी का अच्छे से ख्याल रखना। बहुत समझदार है मेरी बेटी, इसे हमेशा खुश रखना। तुम्हारे घर में मेरी बेटी खुशियाँ ला देगी।
दुर्गेश्वरी इस तरह हाथ जोड़कर कार्तिक से ये सब कहती है और अपनी बेटी को शादी करके विदा कर देती है। शादी के कुछ ही समय बाद से प्रियंका से कार्तिक थोड़ा थोड़ा दूर रहने लगता है।
शादी से पहले तो तुम ऐसे कभी न थे, फिर अब तुम ऐसे क्यों करते हो? मुझसे बात भी नहीं करते हो और रात को देर से आते हो।
इससे तुझे क्या मतलब? मैं जो करता हूँ अपने लिए करता हूँ। ज़्यादा मेरी बातों में अपनी टांग अड़ाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ समझी? वरना जिस ज़ुबान से तू इतना कुछ बोल रही है, उसे काट कर फेंक दूँगा। कार्तिक ऐसा कहकर अपने कमरे में सोने चला जाता है। अगले दिन जब प्रियंका की आँख खुलती है तो सुबह के नौ बजे होते हैं और कार्तिक का कोई अता पता नहीं होता। वहीं दूसरी तरफ़ उसकी अलमारी खुली होती है और उस अलमारी में तिनका भी नहीं होता।
मेरी अलमारी में से सारे सोने के गहने और पैसे कहाँ गए हैं? भगवान, ये क्या हो गया?
तो इस तरह कार्तिक प्रियंका को लूट कर फरार हो जाता है। प्रियंका उसकी कंप्लेंट तो लिखवाती है, लेकिन उसका कोई अता पता नहीं चलता। इसी के चलते अब प्रियंका को अपनी गलती का एहसास होता है और वो वापस अपनी गरीब माँ के घर आती है।
मैंने कितना कुछ आपको उल्टा सीधा कहा, लेकिन फिर भी आपने मेरी हर बात मानी और मेरी शादी मेरी पसंद के लड़के से कर दी। लेकिन आज मेरी ही गलती की वजह से वो लड़का मुझे लूट कर चला गया और मेरे पास एक तिनका भी नहीं बचा। मैंने बहुत गलत किया आपके साथ, मुझे माफ़ कर दो।
दुर्गेश्वरी रोते हुए अपनी बेटी को गले से लगा लेती है।
मैंने तुझे बहुत समझाया था, लेकिन अब कोई बात नहीं, जो हुआ उसे भूल जा। अब तू मेरे ही पास रहेगी।
इस तरह प्रियंका को बहुत बड़ा सबक मिलता है और वो अब नौकरी करके अपनी माँ और अपनी छोटी बहन को देखती है। वो अपनी छोटी बहन की पढ़ाई लिखाई करवाती है और जब वो बड़ी हो जाती है तो अपने पैसों से उसकी शादी भी करवाती है। कुछ समय में वो अपनी गरीब माँ के दिन बदल देती है और उनके साथ खुशी खुशी रहने लगती है।